इस वीडियो का मुद्दा है कि हम लोग बिल्ड करें तीन APIs, एक ऐड प्रोडक्ट्स, एक गेट प्रोडक्ट्स और एक अपडेट प्रोडक्ट्स, जिसकी सहायता से हम लोग प्रोडक्ट्स को अपडेट करेंगे। हम लोग गेट प्रोडक्ट्स की सहायता से सारे प्रोडक्ट्स को प्राप्त कर पाएंगे और उसके बाद हम लोग अपडेट प्रोडक्ट्स की सहायता से प्रोडक्ट्स को अपडेट कर सकते हैं। जाहिर सी बात है कि जो अपडेट प्रोडक्ट्स एपीआई है ये पब्लिक नहीं होगी, वरना कोई भी हमारे स्टोर का प्रोडक्ट्स को अपडेट कर देगा, ये हम नहीं चाहते हैं, ठीक है। तो हम लोग चलेंगे कंप्यूटर स्क्रीन में, इन तीनों APIs को अभी बनाएंगे और बाद में हम किसको क्या एक्सेस देनी है इस चीज़ की वरी करेंगे। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में और डेवलपमेंट को स्टार्ट करते हैं।
तो अब हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं मिडिलवेयर का डेवलपमेंट, जो कि यहाँ पर हमको फैसिलिटेट करेगा MongoDB से कनेक्ट करने में। अब ये चीज़ें बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजिंग लगेंगी, लेकिन मैं आप लोगों को बता दूं it's as simple as creating a middleware folder, ठीक है। इस मिडिलवेयर फोल्डर को बनाने के बाद आपको सिंपली एक काम करना है कि इसके अंदर एक कनेक्ट डीबी करके फंक्शन को एक्सपोर्ट करना है। मान लो मैं यहाँ पर mongoose.js नाम से फाइल बनाता हूँ, ठीक है। मैंने mongoose.js नाम से फाइल बना ली। अब मैं सिंपली क्या करूँगा, मैं कहूँगा import mongoose from mongoose और इसके बाद मैं कहूँगा एक्सपोर्ट, या फिर मैं एक काम करता हूँ कॉन्स्ट एक फंक्शन बनाता हूँ कनेक्ट डीबी, ठीक है, जिसके थ्रू मैं डेटाबेस को कनेक्ट करूँगा, ठीक है। और इसको मैं एक एरो फंक्शन बनाऊंगा और ये बेसिकली क्या करेगा, मैं यहाँ पर कहूँगा कि यार अगर ऑलरेडी कनेक्टेड है, ठीक है, if mongoose dot connections और जितने भी mongoose connections हैं उनका पहला कनेक्शन डॉट रेडी स्टेट, ठीक है, यानी कि ऑलरेडी अगर कनेक्शन है हमारे पास मौजूद, तब मैं क्या करूँगा, तब सिंपल सी बात है यार, मैं कुछ नहीं करूँगा, मैं कहूँगा यार रिटर्न कर दो एक हैंडलर, ठीक है, रिटर्न कर दो क्या, रिटर्न कर दो हैंडलर, और ये हैंडलर जो है ये आर्ग्यूमेंट होता है इसका, ठीक है। यहाँ पर अगर मैं हैरी लिखूँ तो हैरी रिटर्न करूँगा, ठीक है। तो ये हैंडलर होता है जो कि मुझे एज it is return करना है और इसको देना है रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स। तो इस तरह से मैं मिडिलवेयर बना सकता हूँ, लेकिन मोस्ट प्रॉब्ली ऐसा नहीं होगा, मुझे कनेक्शन बनाना पड़ेगा। तो मैं क्या कहूँगा, अवेट, और मैं यहाँ पर लिखूँगा mongoose dot connect और मैं कनेक्ट करूँगा। पहला जो हमारा आर्ग्यूमेंट है वो है URI string. अब देखो मैं क्या कर रहा हूँ, डॉट mongoose या फिर mongo URI, ठीक है, mongo URI। अब आपको ये क्या लिख दिया, process dot E N V। मैं यहाँ पर एक फाइल बनाऊंगा dot E N V dot local, ठीक है। अब इस फाइल को बनाने से क्या होता है ये मैं आपको बता दूं, ये एक इन्वायरमेंट वेरिएबल फाइल है, ठीक है। मैं यहाँ पर करूँगा क्या कि यहाँ पर मैं सिंपली कहूँगा कि mongoose U R I is equal to क्या कहूँगा, mongoose U R I is equal to, क्या होगा mongoose U R I मेरा, मैं आपको बताता हूँ। मैं यहाँ पर डिस्कनेक्ट करूँगा और ये जो एडिट है इसको कनेक्शन स्ट्रिंग को एडिट करूँगा और यहाँ पर ये जो मेरा मोंगो यू आर आई है इसको मैं यहाँ पर चेंज कर दूँगा। तो जिस भी कनेक्शन स्ट्रिंग से ये कनेक्ट हो रहा था वो यहाँ पर आ जाएगी, ठीक है। तो ये एनवायरनमेंट वेरिएबल्स होते हैं बेसिकली। मैं आपको बताता हूँ ये क्यों यूज़ करते हैं, लेकिन उससे भी पहले इसको एसिंक बना देते हैं, ये एरर मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, ठीक है। और ये करने के बाद मैं क्या करूँगा, रिटर्न कर दूंगा हैंडलर रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स, ठीक है। तो क्या होगा अगर मैं इसको रिटर्न करूँगा तो सिंपल सी चीज़ है कि ये मोंगूज का कनेक्शन बना के आने वाली चीज़ों को जो है प्रोसेस करेगा, ठीक है। तो मैं इसको डिफ़ॉल्ट एक्सपोर्ट कर दूंगा कनेक्ट डीबी, ठीक है। एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट कनेक्ट डीबी मैंने यहाँ पर कर दिया। अब मैं आप लोगों को समझाता हूँ कि ये process dot E N V dot Mongo U R I क्या है। देखो यार, ऐसा होता है कि हमारी एप्लीकेशन की कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि हम चेंज करते रहेंगे। मान लो मैंने ये एप्लीकेशन बनाई, हो सकता है कि आप लोग किसी cloud Mongo D B U R I को यूज़ करें, यानी कि आप एक क्लाउड में रखे हुए मोंगो डी बी डेटाबेस को यूज़ करें। हो सकता है आप मोंगो डी बी एटलेस का इस्तेमाल करें, और अगर इस तरह के काम आप लोग करोगे तो आपको ज़रूरत पड़ेगी मोंगो यू आर आई को बार बार चेंज करने की। तो आपको कोड में टटोलना पड़ेगा, आपको देखना पड़ेगा कि भाई कहाँ कहाँ पर मोंगो यू आर आई यूज़ हो रखा है। तो हमने एक इन्वायरमेंट वेरिएबल बना लिया। वेरिएबल इसको इसलिए कहते हैं क्योंकि एक वेरिएबल ही है, ठीक है। वेरिएबल का नाम है मोंगो यू आर आई, वैल्यू है ये, ठीक है। लेकिन ये वेरिएबल आपकी एप्लीकेशन के लिए वेरिएबल है, यानी कि आपकी एप्लीकेशन में जगह जगह जहाँ जहाँ process dot E N V dot Mongo U R I लिखोगे वो ये वाली वैल्यू लेगा। कभी भी इस वैल्यू को हमें चेंज करना है तो हम यहाँ चेंज करेंगे और डायरेक्टली हमारा काम बन जाएगा, ठीक है। तो ये करने के बाद हम लोग क्या करेंगे, इसको मैं सेव कर देता हूँ। अब इसको हम लोग यूज़ कहाँ करेंगे इज़ अ क्वेश्चन, ठीक है। इसको हम लोग यूज़ करेंगे अपने get product add product API में, ठीक है। तो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि एपीआई किस तरह से बनाएंगे। तो ये फोल्डर स्ट्रक्चर है। अगर आप लोगों को यहाँ पर कोई भी चीज़ समझ में नहीं आती है तो मैं कहूँगा यार थोड़ा सा स्लो करके देख लो, क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी भी हैं जो कि नोड जेएस से रिलेटेड है, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें हैं React से रिलेटेड हैं। बहुत ज़्यादा मैंने एक्सप्लेन उन चीज़ों को नहीं करा है, बट मैंने रिस्पेक्टिव Playlist में एक्सप्लेन किया है। मोंगो डीबी की चीज़ें मोंगो डीबी के वीडियो में एक्सप्लेन कर रखी हैं। मैंने React की Playlist में पूरा React ढंग से बताया हुआ है और कई चीज़ें मैंने रिस्पेक्टिव जगहों पर डिस्कस करी हुई हैं, ठीक है। विद that said मैं आगे बढ़ूंगा, पेजेस एपीआई में जाकर एक यहाँ पर बनाऊंगा गेट प्रोडक्ट्स, ठीक है, गेट प्रोडक्ट्स डॉट जे एस, ठीक है। और get products dot J S के अंदर मैं ये हेलो डॉट जे एस जो है उसको पेस्ट करूँगा, ठीक है। अब आप देखो मैं क्या करने वाला हूँ यहाँ पर। मैं सबसे पहले तो प्रोडक्ट को इंपोर्ट करूँगा। मैं कहूँगा import product from models product, और मैं कनेक्ट डीबी को इंपोर्ट करूँगा फ्रॉम मिडिलवेयर मोंगूज, ठीक है। तो ये दोनों मैंने इंपोर्ट कर लिए। अब इन दोनों को ऑब्वियसली मैं इस्तेमाल करने वाला हूँ, ठीक है। तो जो गेट प्रोडक्ट है जिसमें कि मैं सिंपली प्रोडक्ट्स को रिटर्न करने वाला हूँ, उसके लिए मैं क्या करूँगा, उसके लिए मैं सबसे पहले तो फेच करूँगा सारे के सारे प्रोडक्ट्स को प्रोडक्ट डेटाबेस में से, और उसके बाद ये करने के बाद मैं रिटर्न कर दूंगा। जिस तरह से ये जेसन रिटर्न कर रहा हूँ उस तरह से वो प्रोडक्ट को मैं रिटर्न कर दूंगा, ठीक है। तो मुझे सिंपल सा काम जो करना है वो ये है, let products is equal to product, अरे ये क्या हुआ, प्रोडक्ट मैं यहाँ पर सिंपली ये कर रहा हूँ डॉट फाइंड, ठीक है, प्रोडक्ट में डॉट फाइंड मेथड को रन करूँगा और प्रोडक्ट डॉट फाइंड अगर मैं करूँगा तो मुझे सारे के सारे प्रोडक्ट्स मिल जाएंगे और मैं इसको अवेट कर दूंगा, इस फंक्शन को मैं एसिंक बना दूंगा, ठीक है, इसको एसिंक्रोनस बनाने की ज़रूरत है, ठीक है। तो यहाँ पर एक चीज़ मुझे करनी पड़ेगी, मैं आपको बताता हूँ क्या, ठीक है। अ, मैं क्या करूँगा, यहाँ पर कहूँगा const handler is equal to async और एसिंक एक फंक्शन बनाऊंगा, ठीक है। अब आप, आप लोग देखते जाओ ये क्या कर रहा हूँ मैं, ठीक है। मैंने एक हैंडलर नाम का फंक्शन बनाया और उस फंक्शन के अंदर मैं ये लिखूंगा, ठीक है। आ, मैं कुछ इस तरह से लिखूंगा इस चीज़ को, ठीक है। आ, मैं इसको सही कर देता हूँ और मैं क्या करूँगा, एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट करूँगा फंक्शन, एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट करूँगा, कनेक्ट डीबी में डाल दूंगा हैंडलर को, ठीक है। ये करने से क्या होगा, ये करने से सिंपली ये होगा कि कनेक्शन हमारा डेटाबेस से बन जाएगा अगर नहीं बना हुआ है तो, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर ये कर दिया। अब मैं कहूँगा रिटर्न रेस डॉट स्टेटस, आप कहूँगा प्रोडक्ट्स को रिटर्न कर दो सिंपली, ठीक है। क्या कर दो, रिटर्न कर दो प्रोडक्ट्स को। तो मैं कहूँगा जेसन और यहाँ पर प्रोडक्ट्स को रिटर्न कर दो। अब मैं गेट प्रोडक्ट्स को अगर यहाँ पर लिखता हूँ, अब यहाँ पर ये एरर क्यों दिखा रहा है, ओके अब सही है, ठीक है। तो मैं अगर यहाँ पर लिखूँ slash A P I slash get products, तो यहाँ पर एक सर्वर एरर आ गया, resolver is not a function. अब मैं देखता हूँ कि ये क्या दिक्कत आ रही है, हमने यहाँ पर ऐसा क्या कर दिया जो कि एक दिक्कत ही दे रहा है। दी फर्स्ट पैरामीटर, अच्छा मुझे रीस्टार्ट करना पड़ेगा, एनवायरनमेंट वेरिएबल्स वरना नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो अभी मैं इसको रिलोड करूँ अगर, तो यहाँ पर मुझे फिर से यही एरर देखने को मिल रहा है, resolver is not a function. तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि एक एरर आ रहा है कि रिक्वेस्ट इज नॉट डिफाइंड। तो यार मुझे यहाँ पर इसको कुछ इस तरह से करना पड़ेगा, handler will return a function request response. I hope कि ये सही है और मैं इसको रिलोड करूँगा और यहाँ पर ये कह रहा है can not overwrite model product once compiled. तो यहाँ पर can not overwrite model product once compiled error आ रहा है। तो यहाँ पर होता क्या है कि जब भी ये इंपोर्ट होता है तो दोबारा से ही बनाने की कोशिश करता है। तो इस चीज़ को फिक्स करने का एक तरीका होता है, मैं आपको बताता हूँ। आपको मॉडल्स में जाना है, प्रोडक्ट डॉट जे एस में जाना है और यहाँ पर लिख देना है mongoose dot models is equal to M T, ठीक है। I hope कि ये चीज़ इसको फिक्स कर दे। हाँ देखो अभी हमारी एपीआई यहाँ पर बन चुकी है। तो यहाँ पर slash A P I slash get product आ गया। अब ये चीज़ जो है ना, ये मैं सब जगह डालूंगा, ठीक है। आ, इसको करने का कोई और तरीका भी शायद होता होगा। तो बेसिकली क्या हो रहा है ना कि मैं बार बार मॉडल्स को नहीं बनाना चाहता, जैसे जैसे मेरी एप्लीकेशन रीस्टार्ट हो रही है या फिर कोई दूसरा यूज़र एक्सेस करने की कोशिश कर रहा है तो, ठीक है। तो इसको मैं रिलोड करूँगा अगर, तो ये देखो बिल्कुल सही चल रही है, लेकिन हमारा कोई प्रोडक्ट है ही नहीं यार, तो हमें ऐड प्रोडक्ट बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो ऐड प्रोडक्ट एपीआई बनाने के लिए मैं जाऊंगा यहाँ पर पेजेस में दोबारा से APIs में, और यहाँ पर Add product, add product, products नहीं, ऐड प्रोडक्ट, ठीक है, add product dot J S कर दूंगा, ठीक है। अ, तो add product dot, add products dot J S भी अगर मैं कर दूं तो मैं एक एरे ले लूँगा, ठीक है, तो ये भी थोड़ा ठीक रहेगा, ठीक है, ताकि मैं बल्क में प्रोडक्ट्स भी ऐड कर सकूँ। तो मैं इसको साइड बाय साइड ले आऊँगा और यहाँ पर जिस तरह से मैंने गेट प्रोडक्ट्स किया उसी तरह से मैं, अ, ऐड प्रोडक्ट करूँगा। अब मैं सिंपल सा काम ये करूँगा, if request, if request dot method is equal to post, ठीक है, इफ डबल इक्वल्स टू एक स्ट्रिंग बनाऊंगा पोस्ट, तब हम क्या करेंगे, तभी डील करेंगे, वरना डील ही नहीं करेंगे। हम कहेंगे भाई रेस्ट डॉट स्टेटस 400 बैड रिक्वेस्ट, ठीक है, this method is not allowed, ठीक है। और ऑब्वियसली बात है ये पब्लिक नहीं होगी एपीआई, ठीक है, मुझे पता है कमेंट्स आने वाले हैं बहुत सारे, तो मैं पहले ही बता दूं, add product will not be public, get products will be public, add products बिल्कुल भी पब्लिक नहीं होगी। ऐसा नहीं है कि मैं किसी को भी ऐड करने के लिए दे दूँ प्रोडक्ट्स, ये जस्ट मैं अभी बना रहा हूँ, ठीक है। तो विद that said मैं क्या करूँगा कि जो हमारा ऐड प्रोडक्ट है इसके अंदर एक सिंपल सा लॉजिक लिखूंगा, और वो सिंपल सा लॉजिक ये होगा कि मैं सारी की सारी वैल्यूज़ को ले लूँगा, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, रिक्वेस्ट डॉट बॉडी को पार्स करूँगा। मैं अब लिखूँगा let P is equal to new product, और ये जो न्यू प्रोडक्ट है वो क्या करेगा, एक ऑब्जेक्ट लेगा और सारी की सारी चीज़ें लेगा। जैसे कि टाइटल था हमारे प्रोडक्ट में, मैं यहाँ पर देख लेता हूँ क्या क्या था हमारे प्रोडक्ट में। टाइटल था, स्लग था, ठीक है, ये सब पेस्ट कर रहा हूँ, और ये right click change all occurrences, कहीं और तो नहीं है ना ये, हाँ यहाँ से हटाना होगा ये, अरे मैंने क्या कर दिया। तो मैं right click change all occurrences करूँगा, ऑल्ट दबा के यहाँ से हटा दूंगा कर्सर, बाकी सब जगह मुझे चाहिए। आ, तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, शिफ्ट एंड करूँगा, बैक स्पेस दबाऊँगा और इस तरह से कर दूंगा, ठीक है। और होम करूँगा, टैब दबाऊँगा, बस मैं फॉर्मेटिंग कर रहा हूँ यार, ठीक है। तो इसमें आप कुछ ऐसा मत समझना कि बहुत बड़ी रॉकेट साइंस हो रही है, ठीक है। एंड दबाऊंगा, स्पेस दबा के कॉमा लगाऊंगा। अब टाइटल में मैं क्या करूँगा, request dot body dot title, ठीक है, एंड करूँगा, ऐसे करूँगा और मैं लिखूँगा रिक्वेस्ट डॉट बॉडी और ज़ीरो या फिर I dot, और यहाँ पर आ जाएगा टाइटल की जगह पर टाइटल, स्लग की जगह पर स्लग, डिस्क्रिप्शन की जगह पर डिस्क्रिप्शन, आईएमजी की जगह पर आईएमजी, कैटेगरी की जगह पर कैटेगरी, साइज़ की जगह पर साइज़, कलर की जगह पर कलर और प्राइस की जगह पर प्राइस, अवेलेबल क्वांटिटी की जगह पर अवेलेबल क्वांटिटी, और इसके बाद हम कर लेंगे पी डॉट सेव, ठीक है। लेकिन ये काम हमें करना पड़ेगा लूप में, क्योंकि आप लोग अभी पूछ रहे होगे कि यार ये आई क्या है, ठीक है। और इसको मैं अवेट करूँगा और इस फंक्शन को एसिंक मैंने ऑलरेडी बना रखा है, ठीक है।
तो आप में से कई लोग पूछोगे कि आई क्या है, ठीक है। तो ये एक बहुत बढ़िया सवाल है कि आई क्या है, ठीक है। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर एक लूप लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, लिखूँगा for let I is equal to zero, ठीक है। For let I is equal to zero, I is less than request dot body dot length, ठीक है, और आई प्लस प्लस, ठीक है। और यहाँ पर मैं कुछ इस तरह से ब्रैकेट लगा दूंगा तो सारे के सारे प्रोडक्ट्स बन जाएंगे, ठीक है। तो मैं इसको इस तरह से, अ, इस तरह से सेव कर दूंगा, ठीक है। तो ये मैंने कर दिया, ठीक है। मैं यहाँ पर प्रॉमिस डॉट ऑल यूज़ कर सकता हूँ, लेकिन अभी के लिए मैं इसको ऐसे ही रहने दूंगा, ठीक है। तो टाइटल आ गया, स्लग आ गया, डिस्क्रिप्शन आ गया, सारी चीज़ें आ गई। अब मुझे यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, अब मुझे यहाँ पर, अ, देखो मैं यहाँ पर एक, अ, नई कलेक्शन बनाऊंगा, ठीक है। मैंने ऑलरेडी यहाँ पर Codeswear नाम की कलेक्शन बना रखी है, बट मैं यहाँ पर Codeswear यूट्यूब नाम की एक और कलेक्शन बनाऊंगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर न्यू कलेक्शन पे जाऊँगा, Codeswear यूट्यूब नाम की एक कलेक्शन बनाऊंगा और इसके अंदर एक न्यू रिक्वेस्ट बनाऊंगा, ठीक है। और वो न्यू रिक्वेस्ट क्या होगी, वो न्यू रिक्वेस्ट होगी, अ, एक पोस्ट रिक्वेस्ट, ठीक है। इसका नाम मैं रख देता हूँ, मैं ऐड प्रोडक्ट्स नाम रख देता हूँ इसका, ठीक है। और इसके अंदर जो हमारा यूआरएल होने वाला है वो क्या होने वाला है, ऐड प्रोडक्ट्स, ठीक है। ऐड प्रोडक्ट्स होने वाला है, रिक्वेस्ट पोस्ट होगी, बॉडी के अंदर मैं एक जेसन डालूंगा और वो जेसन क्या होगी ये भी आपको बता देता हूँ, ठीक है। आ, कुछ इस तरह से मैं इसको कॉपी करूँगा, टाइटल में मैं डाल दूंगा where the code, and obviously मुझे इसको एक वैलिड जेसन बनाना पड़ेगा, तो मैं कंट्रोल एन करूँगा और यहाँ पर right click change all occurrences, कुछ इस तरह से मैं इसको ठीक करने की कोशिश करूँगा, ठीक है। और back space back space back space, ठीक है। अब ये एक वैलिड जेसन तो कम से कम बन जाएगी, ठीक है। तो मेरे जो ऐड प्रोडक्ट्स हैं उसको मैं यहाँ पर पेस्ट करूँगा, ठीक है। और अभी भी ये मुझे एरर दे रहा है क्योंकि रिक्वेस्ट डॉट बॉडी क्या है ये मुझसे पूछ रहा है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर लिखूँगा वेयर द कोड, ठीक है। स्लग में क्या लिखूँगा, स्लग में मैं लिखूँगा कुछ इस तरह से वेयर, स्मॉल में लिखूँगा वेयर, वेयर द कोड, ठीक है। और ये करने के बाद डिस्क्रिप्शन में मैं लिखूँगा, इसको ऐसे ही रहने देता हूँ, इमेज को भी ऐसे रहने देता हूँ, मैं चेंज कर दूंगा यार, इसको चेंज कर दूंगा बाद में, ठीक है। कैटेगरी को भी ऐसे ही रहने देता हूँ, ठीक है। मैं बस अभी यहाँ पे शॉर्टकट मार रहा हूँ, मुझे पता ही अच्छा नहीं लग रहा है, बट अभी के लिए मुझे एपीआई को फंक्शन बनाना कुछ भी करके, ठीक है।
कलर को ये कर दिया, प्राइस को 499 कर देता हूँ, ठीक है, और क्वांटिटी को 1 कर देता हूँ, ठीक है, क्योंकि ये दोनों इंटीजर्स हैं, ठीक है। और अब जो है ये अगर मैं पोस्ट रिक्वेस्ट सेंड करूँ तो काम करना चाहिए, ठीक है। और यहाँ पर एल्स में मैंने ये डाल दिया है और ये दोनों लाइंस मैं हटा दूँगा यहाँ से, ठीक है। अ, मैं अगर यहाँ पर सेंड करूँ तो यहाँ पर ये अटक गया है, ठीक है, ये अटक गया है और ये कह रहा है कि भाई कुछ रिटर्न ही नहीं हुआ। हम्म, ओके, तो मैंने यहाँ पर कुछ रिटर्न ही नहीं किया, विच इज़ नॉट गुड, ठीक है। तो मुझे सबसे पहले कंट्रोल डी दबाना होगा, इसकी कॉपी को ऊपर लेकर जाना होगा, 200 करना होगा और मैं यहाँ पर लिखूँगा सक्सेस, ठीक है। और यहाँ पर मैं सक्सेस लिख दूँगा, ठीक है। अच्छा, अगर मैं दोबारा से मैं इसको कंट्रोल सी करता हूँ और दोबारा से सेंड करूँ इसको तो, तो ये कह रहा है सक्सेस सक्सेस। अब ये देखते हैं कि क्या हमारा प्रोडक्ट ऐड हुआ, रिलोड करके ही पता चलेगा वो तो। नहीं यार, प्रोडक्ट ऐड नहीं हुआ यार, <laughs> प्रोडक्ट ऐड हुआ नहीं। क्या MongoDB में कुछ हरकत हुई? कनेक्ट करके देखते हैं MongoDB को। Codeswear, बाय द वे हमारा डेटाबेस कौन सा यूज़ हो रहा है ये भी मुझे देखना होगा, और वो मैं dot N dot local file में देखूंगा। App name is equal to MongoDB direct ये, ओके। तो मुझे यहाँ पर करना क्या होगा, डेटाबेस कौन सा यूज़ हो रहा है ये भी देखना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर स्लैश मैं सी डब्ल्यू डॉट कॉम कर देता हूँ या Codeswear यूट्यूब कर देता हूँ, ठीक है। अगर मैं ऐसा करता हूँ और दोबारा से अपना सर्वर रीस्टार्ट करता हूँ और दोबारा से ऐड प्रोडक्ट करने की कोशिश करता हूँ तो सक्सेस तो ट्रू हो गया, लेकिन क्या मेरा प्रोडक्ट ऐड हुआ? नहीं। क्या मेरे MongoDB में डेटाबेस बना Codeswear यूट्यूब? हाँ बना। क्या इसके प्रोडक्ट में डेटा ऐड हुआ? नहीं हुआ। ऐसा क्यों हुआ, देखना पड़ेगा यार, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने न्यू प्रोडक्ट भी किया, मैंने पी डॉट सेव को अवेट भी किया, एक फॉर लूप चलाया है, फॉर्मेट डॉक्यूमेंट कर लेता हूँ, लेकिन उसके बाद भी मुझे सक्सेस नहीं मिली। यानी कि फॉर लूप के अंदर मैंने अवेट किया सारी चीज़ों को, फंक्शन भी एसिंक है, रिक्वेस्ट मेथड भी चेक किया, पी डॉट सेव भी किया, लेकिन उसके बाद भी कुछ नहीं हुआ। एक काम करता हूँ, console dot log request dot body करता हूँ, ठीक है, और देखता हूँ, और ये देखता हूँ कि क्या मैंने बॉडी में डाली चीज़ें, हाँ बॉडी में डाली हैं चीज़ें मैंने। इसको कॉपी कर लेता हूँ और अब यहाँ पर इसको हिट करने की कोशिश करता हूँ। ये कह रहा है कि यार रिक्वेस्ट डॉट बॉडी यहाँ पर एक एरर आ रहा है। ओके, तो मुझे रिक्वेस्ट को आर ई क्यू लिखना पड़ेगा। अब मैं रीस्टार्ट करूँगा सर्वर सेंड करूँगा और देखूँगा यहाँ पर क्या आ रहा है, प्रिंट होके भी आ रहा है, कुछ की नहीं आ रहा है। हाँ यार यहाँ पर तो ये प्रिंट होके आ रहा है, ठीक है। ये एक रिक्वेस्ट डॉट बॉडी ये प्रिंट होके आ रही है, ओके। तो मैंने एक बहुत बड़ी गड़बड़ करी है यहाँ पर, पता है क्या, मुझे एक एरे देना पड़ेगा रिक्वेस्ट बॉडी को, एक एरे देना पड़ेगा, तभी तो उसको आइट्रेट कर पाऊँगा मैं। तो अभी मैंने इसको ऐसे किया और मैं इसको रिलोड करूँगा, येस that works, ठीक है। ये फीलिंग बहुत बढ़िया है यार, ये चीज़ ऐड हो रही है, ठीक है। अब मैं इसको ऐड करूँगा तो ये होनी नहीं चाहिए ऐड, क्योंकि मैंने यूनिक कंस्ट्रेंट दिया है स्लग पे। और ये देखो 500 इंटरनल सर्वर एरर आ गया, डुप्लीकेट की एरर कलेक्शन, ठीक है। तो यहाँ पर एक इंटरनल सर्वर एरर आ गया, ठीक है। देख रहे हो आप लोग, ये ऐड नहीं होगी। लेकिन अगर मैं अपने स्लग को चेंज कर दूँ, वेयर द कोड 2 कर दूँ और इसको वेयर द कोड 2 कर दूँ और सेंड करूँ, देखो सक्सेस ट्रू आ गया और यहाँ पर मैं इसको ऐड कर सकता हूँ। What if मैं एक से ज़्यादा वैल्यूज़ को, एक से ज़्यादा प्रोडक्ट्स को मैं ऐड करना चाहूँ तो क्या होगा, मैं कॉमा लगा के एंटर मारूंगा और यहाँ पर पेस्ट करूँगा, वेयर द कोड 3 कर दूंगा इसको, तो मैं वेयर द कोड 21 और 23 को यहाँ पर ऐड कर रहा हूँ, सेंड करूँगा, देखता हूँ क्या दो वैल्यूज़ ऐड हुई। हाँ यार 22 और 23 दोनों ऐड हो गई, 21 और 22 ऐड हो गई, 21 और 22 ऐड करी थी ना मैंने, हाँ 21 22 ऐड करी थी। तो मैं मल्टीपल प्रोडक्ट्स को ऐड कर सकता हूँ इस एपीआई का इस्तेमाल करके। तो ऐड प्रोडक्ट्स बन गया। मैं थंडर क्लाइंट पर अपनी कलेक्शन दिखाता हूँ। बाय द वे यार, I forgot to tell you, मैं थंडर क्लाइंट एक्सटेंशन का इस्तेमाल कर रहा हूँ। थंडर क्लाइंट एक क्रोम एक्सटेंशन, सॉरी एक वी एस कोड एक्सटेंशन है, ये स्पॉन्सर्ड नहीं है बाय द वे, ठीक है। ये एक एक्सटेंशन है और आप इसको इंस्टॉल कर सकते हो और यहाँ पर आपको ये मिलेगा, पोस्टमैन यूज़ कर लेना, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको पोस्टमैन अच्छा लगता है तो कोई ज़्यादा डिफरेंस ये चीज़ लाती नहीं है, ठीक है। तो ये हो गया अभी हमारा, अभी हमारा Codeswear यूट्यूब के अंदर ऐड प्रोडक्ट्स एक बन गया, ठीक है। एक, अ, मैं बना दूंगा गेट प्रोडक्ट्स, ठीक है, बना देता हूँ एक नई रिक्वेस्ट और इस रिक्वेस्ट का नाम होने वाला है गेट प्रोडक्ट्स, ठीक है। तो न्यू रिक्वेस्ट लिखूंगा गेट प्रोडक्ट्स, और बहुत ही सिंपल सी गेट रिक्वेस्ट है यार, ये वाली गेट रिक्वेस्ट है, ठीक है। सेंड करोगे सारे प्रोडक्ट्स मिल जाएंगे, ठीक है। सेव कर देता हूँ और ऐड प्रोडक्ट्स को भी सेव कर देता हूँ, ठीक है। तो ऐड प्रोडक्ट्स आ गया, गेट प्रोडक्ट्स आ गया हमारे पास, ठीक है। अब एक अपडेट प्रोडक्ट्स बनाएंगे, ठीक है, अपडेट प्रोडक्ट्स। लेकिन अपडेट प्रोडक्ट्स की एपीआई मेरे पास है नहीं, ठीक है। तो अपडेट प्रोडक्ट्स में क्या करेंगे कि पेलोड क्या होगा, पेलोड मतलब जो हम रिक्वेस्ट भेज रहे हैं वो क्या होगा। अपडेट प्रोडक्ट में पेलोड होगा हमारे प्रोडक्ट का सारा का सारा नया डेटा और उसकी आईडी, ठीक है। तो जिस तरह से ऐड प्रोडक्ट बनाया उसी तरह से एक अपडेट प्रोडक्ट भी बनाऊंगा एपीआई फोल्डर के अंदर, ठीक है। और ये करने के बाद क्या होगा कि मुझे आईडी यूज़ करनी पड़ेगी किसी भी प्रोडक्ट को अपडेट करने के लिए, ठीक है। तो अपडेट करने के लिए मैं MongoDB के, सॉरी mongoose के फंक्शन का इस्तेमाल कर सकता हूँ, फाइंड आईडी एंड अपडेट का, ठीक है। तो रिक्वेस्ट डॉट बॉडी तो मैं कंसोल लॉग करूँगा ही करूँगा, ठीक है। और मैं कहूँगा कि यार रिक्वेस्ट मेथड पोस्ट होना चाहिए। यहाँ पर जहाँ मैं न्यू प्रोडक्ट डाल रहा था इस तरह से, ये मैं हटा देता हूँ यहाँ से, ठीक है। शायद मैं फॉर लूप के अंदर ही इस काम को भी करूँ, लेकिन मैं क्या करूँगा, मैंने कह दिया let p is equal to, मैं कहूँगा अवेट फाइंड प्रोडक्ट, मुझे प्रोडक्ट पे रन करना है, product dot product dot find, find by ID and update, ये आ गया फंक्शन, ठीक है। तो इसका जो पहला आर्ग्यूमेंट है वो है आईडी, मुझे आईडी दे देनी है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, मैं कहूँगा request dot body I dot underscore I D, ठीक है। ये याद रखना कि अंडरस्कोर आईडी होता है। और इसके बाद जो दूसरा आर्ग्यूमेंट है वो है रिक्वेस्ट डॉट बॉडी आई, ठीक है। तो मैं एक से ज़्यादा चीज़ों को अपडेट करना चाहूँगा, ठीक है। और इसके बाद पी डॉट सेव, ठीक है। आ, शायद मुझे पी डॉट सेव करने की भी ज़रूरत नहीं है, सिर्फ अवेट से काम बन जाएगा, ये एक प्रॉमिस रिटर्न करता है, लेट्स सी, ठीक है। अब ये करने के बाद मैं क्या करूँगा कि जब ये लूप चल पड़ेगा, ठीक है, मैं यहाँ पर रिक्वेस्ट डॉट स्टेटस 200 कर दूंगा और डॉट जेसन सक्सेस सक्सेस कर दूंगा। और एक चीज़ और करूँगा, जो प्रोडक्ट्स हैं जो अपडेट हुए हैं उसको पी कर दूंगा, ठीक है। और या फिर एक काम करता हूँ, इसको हटा देता हूँ, नहीं तो ये सिर्फ लास्ट वाला प्रोडक्ट मुझे देगा, ठीक है। तो ये करने के बाद मैं क्या करूँगा, इसको सेव करूँगा और अपडेट करने की कोशिश करूँगा प्रोडक्ट्स को, ठीक है। तो जो अपडेट प्रोडक्ट्स है वो ऐड प्रोडक्ट और गेट प्रोडक्ट की तरह ही है, ऐड प्रोडक्ट की तरह ही है, ठीक है। ऐड प्रोडक्ट को कॉपी करूँगा और अपडेट प्रोडक्ट कहाँ गया, update product, update product, update product तुम कहाँ गए, अपडेट प्रोडक्ट्स तुम ये आ गए, ठीक है। और ये बंद करूँगा, ये बंद करूँगा, sign up dot J S बंद करूँगा, बहुत सारी चीज़ें खुल गई हैं यार, सब बंद करूँगा, सब कुछ, सब बंद कर दूँगा, सब कुछ, ठीक है। तो अपडेट प्रोडक्ट्स ये आ गया, गेट प्रोडक्ट्स ये आ गया, ठीक है, और ऐड प्रोडक्ट्स ये आ गया, ठीक है। ऐड प्रोडक्ट्स को मैंने खोल दिया। अब ऐड प्रोडक्ट्स को खोलने के बाद यहाँ पर इसकी बॉडी मुझे कॉपी करनी है, मैं शायद इसको चेंज करना चाहूँ, ठीक है। तो अपडेट प्रोडक्ट्स में मैं पता है क्या करूँगा कि जो बॉडी है उसके अंदर ये जेसन तो डालूंगा, लेकिन मुझे आईडी भी डालनी पड़ेगी, समझ रहे हो। तो मैं एक काम करता हूँ, सबसे पहले तो इसको ऐसे कर लेता हूँ, एक इस तरह से एरे बना लेता हूँ, ठीक है। और गेट प्रोडक्ट की सहायता से सारे प्रोडक्ट्स गेट करता हूँ, ठीक है। और उसके बाद मान लो मुझे ये अपडेट करना है और ये अपडेट करना है, ये दोनों मुझे अपडेट करना है, तो इन्हें मैं कॉपी करूँगा, यहाँ पर लेकर आऊँगा और इनवैलिड जेसन, हाँ ठीक है, वेयर द कोड मान लो मुझे हैरी भाई करना है, ठीक है, और यहाँ पर मुझे where the code to Harry भाई करना है, ठीक है। अब मैं सेंड करूँगा, this method is not allowed, ये कैसा मजाक है, पोस्ट करके सेंड करूँगा और आ गया इंटरनल सर्वर एरर। अरे यार मैंने क्या कर दिया, आ, मैंने अपडेट प्रोडक्ट्स यहाँ पर लिखना था, ठीक है। सेव करूँगा, सेंड करूँगा, 404 not found, update products, update product, ये क्या कर दिया मैंने, अपडेट प्रोडक्ट्स होना चाहिए भाई इसका नाम, हम मल्टीपल प्रोडक्ट्स को अपडेट कर रहे हैं, ठीक है। तो यार डेवलपमेंट के टाइम में मेरा मूड बदलता रहता है, पता नहीं क्यों, ठीक है। इसको रिलोड करूँगा, देखो हैरी भाई यहाँ पर आ गया। अब मान लो मैं इसके, मान लो मैं डिसाइड करता हूँ कि नहीं यार गलत बात है ये वेयर द कोड हैरी भाई क्या होता है, अच्छे से प्रोडक्ट डाल लेते हैं। तो मैं यहाँ पर लिख दूंगा where the code premium T shirt, एक, एक मैं वेयर द कोड को बहुत बढ़िया तरीके से लिखूंगा, प्रीमियम लिख दिया, डिस्क्रिप्शन में लिख दिया this is a premium T shirt, ठीक है। और इमेज में मैं मान लो एक लिंक डाल दूँ इमेज का, ठीक है, लिंक, और बस अब मुझे आलस आ गया, मैं सेंड करूँगा और यहाँ पर देखूँगा कि अपडेट हो रहा है कि नहीं, या नहीं यहाँ पर, ठीक है। तो रिलोड किया, यहाँ पर देखो सारे के सारे अपडेट्स यहाँ पर आ गए हैं, ठीक है। तो मैंने सारे प्रोडक्ट्स अपडेट करने का तामझाम बना लिया है, उनको फेच करने का तामझाम बना लिया है, और उसी के साथ साथ मैंने उनको जो गेट करने का तामझाम था वो तो बना ही लिया था, ठीक है। ये वीडियो थोड़ा शायद लंबा हो गया, मैंने बहुत ज़्यादा इसमें आप लोगों को बता दिया गेट कैसे करना है, अपडेट कैसे करना है, कई चीज़ें हम लोगों ने देख ली। आने वाले वीडियोस में देखेंगे हम लोग कि इन APIs को कैसे यूज़ करना है। और यार थोड़ा बोरिंग हो रहा है, बोरिंग क्यों कह रहा हूँ मैं हो रहा है, क्योंकि यार ये स्टोर पे हम यूज़ नहीं कर रहे हैं अभी, इस स्टोर को हम नहीं देख रहे हैं। तो जल्दी हम लोग इन APIs को इस्तेमाल करने वाले हैं इस पर्टिकुलर Codeswear प्रोडक्ट पे। तो आप लोग इस Playlist को ज़रूर से एक्सेस कर लेना। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.